हेलो दोस्तो मैं रावल मिश्रा आप सबका स्वागत करता हूँ अपनी इस नई वीडियो में इस वीडियो में हमने मिसिंग नंबर के टॉफ फिफ्टीन कोश्चन डिसकस किये हैं सारे के सारे हाईली एक्सपेक्टेड हैं अप लोगें हैं इस वीडियो को लास तक ज़रूर देखें और हमें कمن्ट सेक्षन में ज़रूर बताएं और हमें कि टाइप है box अब box type क्या होता है आपके exam में सबसे ज़्यादा इसी type पे question बनते हैं box method पे box type पे ठीक है so box type को करने का तरीका क्या होता है कि box हमारा divide किस चीज में होता है हम सब को पता है कि rows into column में हमारा box divide होता है आप लोगों करना क्या है एक box की पहली वाली row और उसी box की पहली वाली column को देखना है ध्यान से और आपको movement उस side करनी है जहां सबसे बड़ा number लिखा होता है जिस row या जिस column में last में सबसे बड़ा number लिखा होता है तो 68351 और 61520 इस side और इस side में last number सबसे बड़ा किदर लिखा है downside तो आपको करना है 51 find out करना है तो आपको यह पता लग गया इस method से कि आपको movement कि side करनी है movement कहां करनी है आपको downside तो इस method को adopt करके आप क्या सीख सकते हैं कि आपको movement किदर करनी है ठीक है सो अब आपका काम क्या है कि आपको 683 से 51 find out करना है अब 683 आपस में छोटे number है अब इन सब को अगर हम add करेंगे तो 51 बनने का chance बिलकुल भी नहीं है square करेंगे तो तो बहुत ज़्यादा अबब हो जाएगा cube करेंगे तो बहुत ज़्यादा अबब हो जाएगा तो add square cube का तो pattern बचाने और जो अब यह pattern मिला हमें क्या मिला इसको numbers को देखने के बाद अगर मैं 6 की multiply 8 से कर दूँ I will get 48 48 में कितना add करूँ 3 तो what I will get 51 तो यानि की pattern हमारा identify हो गया आसानी से कि जब 6 को मैं 8 से multiply करता हूँ 3 मैं add करूँ तो 51 आयागा अगर हमारा pattern ठीक है तो next वाली equation में next वाले box में भी satisfy होना चाहिए अब इसको pick करते हैं अब क्या करना है 15 into 4 plus 5 60 and 65 yes we got 51 and 65 तो हमें pattern पता लग गया तो अब यही same pattern हमें इस वाले box में apply करना है तो करना क्या हमें 20 into 5 20 into 5 is 100 100 plus 20 which we will get 120 तो यसे correct answer हो गया 120 तो इसको solve करने के तरीके क्या होता है पहले आपको identify करना है दोनों की first row first column फिर आपको check करना है square है cube है या multiplication है या addition है number के nature को identify करके ठीक है I hope question number 1 आप लोगों को clear हुआ होगा अच्छे से now question number 2 पर move करते है question number 2 क्या है आपका 18 12 36 11 13 4 19 6 in question mark तो box है तो box में आपको identify क्या करना होता है पहला वाला row और पहला वाला column तो सबसे बड़ा number आपका किस side लिखा है down side लिखा है यानि की 18 12 36 तो find out क्या करना है आपको 36 तो आपको इसी side movement करनी है इस से हमें identify हो गया बट जब आप number को observe करोगे ना तो आपको क्या observation मिलेगी 6 यह क्या लिखा है 36 लिखा हुआ है ठीक है 36 क्या होता है square number है यह क्या है 4 है 4 क्या है हमारे कि square number है तो यहां भी हमारे क्या आना चाहिए square number आना चाहिए तो एक ही option है हमारा option number 9 तो यह होने की possibility है अगर हम सही है तो हमें pattern भी पता करना पड़ेगा कि 64 आया कैसे उसके लिए करना क्या है आपको अब 18 और 12 में से 6 बनाना है तो 6 कैसे बनाएंगे 18 और 12 के बीच का difference लिया क्या आया 6 similarly 11 और 13 के बीच का difference लिया तो क्या आया 2 तो 2 का square यहां हो गया यह 6 का square हो गया अब इन दोनों के बीच difference लेंगे क्या आया 3 3 का square क्या हो गया 9 तो हमारा यह भी satisfy कर गया ठीक है दोस्तों तो यह square देखके मैंने identify किया next question है आपका question number 3 आप question number 3 करेंगे कैसे ध्यान से सुनना है आपका बहुत ही ज्यादा important question है यह paper में काफी बार आता है और लोग इसको पहचान नहीं पाते है 13 11 16 13 9 24 मैंने भी बताया था आपको पहला रो पहला column identify करना है ठीक है तो 24 find out करना है आप कुछ भी कर लोगे multiply divide into plus into plus के साथ addition कुछ भी करोगे तो 24 नहीं बनेगा जब भी आप ऐसे trap की situation में फच जाओ तो आपको करना क्या है sum of rows जो की बहुत ही जादा important pattern है आपका sum of rows या sum of column एक बार आपको try करके देखना है ठीक है sum of rows या sum of column आपको try करके देखना है तो इसमें अगर हम सबको add करेंगे तो क्या बनेगा हमारा 13 9 24 तो ये तो बन जाएगा हमारा 46 ठीक है अब इसको एड़ करेंगे 11 plus 6 17 तो 17 में कितना add करें जो 46 बन जाए 29 कैं 29 हमारा किसी option में है 29 चाहिए हमें, अगर हमें sum of rose किया तो 29 चाहिए कहीं option में है हमारे, नहीं है तो sum of rose वालो तो pattern हमारा यहां लगा नहीं अब next चीज बची हमारी क्या, sum of column sum of column इन सब को add करेंगे, तो हमें क्या मिलेगा 40, similarly इन सब को add करेंगे, तो क्या मिलेगा हमें 40, अब इन सब को add करें 29, में कितना जोड़े 40 मिले, तो यानि कि option number first हो गया, यानि कि 11 हमें add करना पड़ेगा, 29 में, जिससे कि हमें क्या मिल जाए 40 मिल जाए, तो I hope यह बात आपको समझ में आया होगी sum of rose identify कैसे करना है, यह बहुत important concept है आपके exam में इससे question बन जाते हैं, ठीक है number 4 भी आपका बहुत important question है, इस question में भी आपको क्या observe करना है, सबसे बड़ा number कहां लेखा है यह downside में यह इस side में, ठीक है, downside में यह इस वाली side में, अब सबसे बड़ा number 35 है, तो 35 find out करना है किस से, 0, 2, 3 से, multiply करेंगे तो 0 आजाएगा, multiply तो मतलब नहीं है, square करेंगे तो भी 35 नहीं आएगा हमारा answer क्यों, क्योंकि 2 का square क्या होता है 4, 3 का square क्या होता है, 9, 13 आएगा, तो भी possible नहीं है तो एक option बचा आपका, cube का, क्या बचा, cube का option बचा आप लोगों का, ठीक है, तो आपको cube करके चेक करना पड़ेगा, 0 का cube करें, तो क्या आजाएगा आपका 0, 2 का cube करें, तो क्या आजाएगा, 8, 3 का cube करें, तो क्या आजाएगा 27, अगर सारे को आपस में जोड दें, तो आपका क्या answer आजाएगा 35, similarly, इसको चेक करते हैं, 4 का cube is 64, 3 का is 27, 5 का is 125 सबको add करें तो आपको क्या जाएगा 216 ना 225 find out करना है चलो ठीक है देखते हैं क्या answer आएगा 2 का cube is 8 6 का cube is 216 ठीक है add करो आपस में 422 कितना less है 225 से 1 less है ठीक है 1 means 1 का cube यानि की option number C okay now question number 5 question number 5 आपका भी बहुत important question है अच्छे patterns आ रहे हैं आपके exam में बनते हैं नहीं से question 421 21 अब 421 21 यह वाली line observe करी और यह वाली line observe करी तो सबस्वड़ा number हमारा क्या है 21 है तो 421 से आपको 21 बनाना है multiply करेंगे नहीं हाएगा multiply करके add करेंगे तो भी क्यूब करेंगे तो बहुत ज़ाद़as number बन जाएगा क्यूब से नहीं है तो बचा को आपके पास एक last option यही बचा कि square करके check करते हैं कि square करके answer क्या बना ठीक है चलो check करते है square करके answer क्या बनाए इसमें अगर आप 4 का square करोगे तो आपको क्या मिलेगा 16, 2 का square करोगे तो 4, 1 का square करोगे तो 1, सबको add करोगे तो 21 similarly, यहां चेक करें तो 5 का square is 25 3 का square is 9, 8 का square is 64 अगर आप इस अब को add करोगे तो आपका answer आजाएगा 98 ठीक है अब इसमें करते हैं फिर 6 का square is 36 49 3 का square is 9 9 & 9, 18, 18 plus 6 24, 3 into 7 94 आपका answer होगे 94 कौन सा option है आपका option number A is the correct answer तो यह था आपका q pattern ठीक है यह था आपका square pattern Q6 भी हमारा box का है यह भी अच्छा question है आपका अब इसमें observe करने वाली बात क्या है कि 3-6 हो गया number increase होता जा रहा हर box में अब 10-90 हो गया अब 10-90 कैसे बनेगा 10-90 मुझे बनाने number increase होगा number increase होने का मतलब है multiplication अब 10 into 9 करेंगे तो 90 हो गया तो 8 into 7 करेंगे तो 56 हो गया 3 into 2 करेंगे तो 6 हो गया बट यह कोई हमें define pattern पताने लगा कि 3-2, 8-7, 10-9 यह ऐसे numbers आ रहे हैं ठीक है और 2 से 2 बचा तो 2 into 1 करेंगे तो यह भी कुछ sequence हो नहीं बन रहा आप लोग ऐसा जरू कह सकते हो कि 8 era 7 era एक number less से multiply करते है एक number less से multiply करते है एक number less से multiply कर गया बट 2 से 2 कैसे बनाएं यह सबसे बड़ा issue है तो यह pattern तो हमारा follow नहीं करा ठीक है अब actual pattern और क्या हो सकता है observe करने वाली बात हमारे लिए यह है कि अब कैसे किया जाए अब 10 से 90 हो गया 10 से 90 होने का मतलब एक तो 10 into 9 यह number 10 के square के close है अगर मैं 10 के square करूँ और 10 को less करूँ तो मुझे 90 मिल जाएगा yes follow कर रहा है अब 8 से 56 हो गया 8 का square करूँ minus 8 करूँ 56 आगे यह भी follow कर रहा है similarly 3 का square करूँ minus 3 करूँ 6 आगे यह भी follow कर रहा है यानि कि हो क्या रहा है पहले square का number और उसी number को subtract होता जा रहा है पीछे से 2 का square minus 2 हो गया similarly यहां क्या हो गया 1 का square minus 1 तो हमें pattern मिल गया यानि कि pattern क्या हुआ हमारा a का square minus a यह वाला pattern follow हो गया अब यह वाला box हो में fill करना है question mark वाला 20 कैसे आएगा 4 का square plus 4 करेंगे but plus तो मैं करना नहीं इसमें minus करना है तो next number क्या बचा 5 का square minus 5 तो यहनि कि हमारा option क्या हो गया option number a question का correct answer हो गया question number 7 आपका है circle pattern वाला question circle figure given है circle figure में क्या होता है आपको numbers के बीच gap चेक करना होता है 1 से 2 हो गया तो generally क्या gap है 1 का plus 1 का 2 से 3 हो गया gap कितना है plus 1 का 3 से 5 हो गया gap कितना है plus 2 का 5 से 8 हो गया gap कितना है plus 3 का शायद आप लोगों कुछ observe हुआ होगा अगर नहीं हुआ तो देखो क्या है 1 plus 1 क्या होता है sir 2 जो लिख दिया गया last के दो number का addition आगे लिखते जा रहे 2 plus 1 क्या हो गया sir 3 हो गया यह भी आ गया अब दो number छोड़ने last के और 3 plus 2 क्या होता है sir 3 plus 2 हो गया 5 यानि कि 8 में क्या add करना पड़ेगा मुझे 5 तो answer क्या आ जागा मेरा 30 ठीक है देखो ध्यांसे दुबारा यहां निकाला तो क्या आया 1 similar दोने के बीच का gap 1 फिर यहां निकाला तो 2 यहां आया तो 3 तो हमने क्या observe कि इसमें कि last के दो number का addition 1 plus 1 2 होता है आगे forward लिख दिया गया फिर एक number छोड़ा 2 plus 1 क्या होता है sir 3 होता है आगे लिख दिया गया question का ठीक है अब एक और pattern हो सकता है अगर आपको पता हो तो मैं बता देता हूँ एक और pattern क्या possible है एक और pattern भी हो सकता है हमारा answer इसमें और वो pattern क्या है उसको बोलते हैं Fibonacci pattern क्या बोलते है Fibonacci now देखो 2 plus 1 क्या होता है sir 3 होता है हमने आगे लिख दिया इसको फिर एक number छोड़ा 2 plus 3 क्या होता है 5 होता है फिर दो number छोड़े 5 plus 3 क्या होता है 8 होता है फिर 3 number छोड़े 8 plus 5 क्या होता है sir आगे क्या जाएगा 13 जितना step increase होता जा रहा है उतने numbers हम छोड़ते जा रहे है यह आपके CSAT and SSC, RRB में बहुत repeat हुए हैं इस ताइप के question तो बहुत important question है यह आप लोगों के लिए सारे के सारे ठीक है, now question number 8 check करते है, question number 8 है आपका star question star question में generally क्या होता है, कि हमें opposite number का relation check करना हूँ जैसे 9 से question mark का कुछ ना कुछ relation होगा, 12 से 54 हो कुछ ना कुछ relation होगा, 8 से 102 का कुछ ना कुछ relation होगा क्या आपको generally दिख रहा है कि 18 से 102 का कोई multiple है, नहीं, क्या increment है, नहीं, square के आसपास है, नहीं koji relation तो मिला नहीं 18 से similarly 12 से भी नहीं मिला 18 से भी नहीं मिला तो 9 से नहीं मिलेगा तो यह वाला pattern तो हमारा fail हो गया ठीक है सो बचा के आगे अब आगे check करते है 9 से 12 हो गया कितने increment हुआ प्लस 3 का increment हुआ 12 से 18 हो गया कितना increment हुआ आप प्लस 6 का इंक्रिमेंट वा 54 से 102 हो गया कितना इंक्रिमेंट वा प्लस 48 का अब हम देख रहा है कि last number next number का half है यानि कि next number का कितना इंक्रीज हो रहा है double आप लास नंबर का double increase है next number तो six का डबल क्या होता है सर 6 का double क्या होता है 12 तो 18 में हमें 12 वैड़ करना पड़ेगा 12 का double क्या होता है सर into 2 करेंगे 12 में तो मेरा answer क्या जाएगा 24 और 24 का double तो में दिग गया 48 यानि कि हमारा pattern satisfy हो गया ठीक है तो यहाँ 18 में कितना एड़ करना पड़ेगा, आपको 12 एड़ करना पड़ेगा, तो मेरा आंसर हो गया 30, अब वेरिफाई करने के लिए क्या आड़ करें, एक बार 24 और एड़ कर देते हैं, आंसर क्या जाएगा, 54, यानि कि मेरा करेक्ट आंसर इस question का हो गया 30, 30 कौनसर option answer हमारा option number C, मेरा करेक्ट आंसर हो गया, डबल का increment हो रहा है, और एक बार ध्यान रखना बच्चो, कि हरमेशा इस case में, स्टार वाले case में मैक्समम में अपोजिट्स नंबर्स का concept होता है, क्या होता है, अपोजिट्स नंबर्स का concept, इस question में था नहीं, तो हमने इसको इस type से solve कर लिया, ठीक है, now question number 9, question number 9 भी आपका है, बहुत important question है, इसे क्या कहते हैं, butterfly question, क्या है butterfly का question, कभी भी इस type से आपके पास figures बनी आए, यह जो figure है, butterfly जैसी, तो आपको क्या होता है, सबसे पहले, आपको इस बीच वाली value find out करनी होती है, middle value, central value कह लिए हो, यह वाली value आप लोगों को find out करनी होती है, तो मैं middle value कह है, 36, 16, और next number क्या है 64, सारे के सारे क्या है हमारे, squares हैं, हम कह सकते हैं, सारे के सारे क्या है, squares हैं, और हम यह कह सकते हैं, कि self multiplication है, self multiply भी कह सकते हो, या squares भी कह सकते हो, self multiply मतलब, 6 into 6, 4 into 4, यह होता है हमारा self multiplication, आप ऐसा कह सकते हो इसमें, ठीक है, तो बीच वाले value सारे के सारे square हो multiplication है, ठीक है, अब हम 36 बनाना है, इन numbers का use करके, 16 बनाना है, 64 बनाना है, अब वो कैसे करेंगे, देखते हैं ध्यान से, उसके लिए क्या करना पड़ेगा आपको, यह जो question है ना, butterfly वाले, इसमें आपको opposite check करने होते हैं, ठीक है, सबसे पहले आपको preference देनी हो, preference देनी हो तो आपको opposite को देनी है, pattern कुछ भी हो सकता है, 15 से 22 का भी हो सकता है, 16 से 9 का भी relation हो सकता है, 15 से 16 का भी relation हो सकता है, 22 से 9 का relation से भी हो सकता है, 22 से 16 का भी हो सकता है, 9 से 15 का भी हो सकता है, ठीक है, तो pattern कुछ भी हो सकता है आपका, बड़ आपको preference हर मेशा सबसे पहले किसको देनी है cross numbers को जैसे 22 से 16 को देना है 9 से 15 को देना है यह preference की बात है ठीक है वना हो तो कुछ भी सकता है तो आउट चेक करते हैं पहले हम cross ही चेक कर लेते हैं उसके बाद देखते हैं कुछ अपलाए करके 22 से 16 हो गया कितना चेंज आया 6 का 9 से 15 हो गया कितना चेंज आया 6 का अब इन दोनों को आपस में multiply करेंगे 36 आ गया यह आ गया तो यानि कि यह pattern हमारा अभी तक satisfy हो रहा है 9 से 13 हो गया कितना चेंज हुआ 4 का 11 से 7 हो गया कितना चेंज हुआ 4 का अपस में multiply करो के 16 आ गया यह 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 भी हमारा pattern satisfy हो गया अब 13 से 21 कितना चेंज हुआ 8 का तो 15 में क्या आड करें 8 आड करते हैं तो मेरा answer क्या जाएगा 23 23 option में है yes option number A का correct answer हो गया okay so question number 10 आपका question number 10 कैसे solve होगा question number 10 आपका थोड़ा difficult level का question है ठीक है difficult कह सकते हैं और ऐसे questions आपके SSC में बड़े बनते हैं SSC CGL में सबसे ज्यादा बनते हैं ऐसे question CGL CPO के exam जोओंगे न उसमें बहुत बनते हैं ऐसे question ठीक है और ऐसे pattern जनली identify भी नहीं हो पाते हैं कि दो करना क्या होते हैं questions में बता देता हूं आपको butterfly वाले question है तो center value तो आपको निकान लिए 93 15 ने question mark आपको निकान ले center value तो निकान लिए निकान लिए ठीक है चलो सबसे पहले hit and trial करते है squares add करके देखते है squares 5 का 25 36 9 9 and 9 25 36 9 and 9 25 36 9 and 9 आपस मैं add किया 9 and 18 23 29 यह तो हमारा बनानी ठीक है squares का तो मतलब है नहीं तो square का pattern तो हमारा obsolete हो गया add करके आया नहीं हमारा ठीक है नौ multiply करके देखते है 5 6 30 3 3 is a 9 नहीं बना 5 3 is a 15 3 6 18 फिर भी नहीं बना तो अब 93 कैसे form out करें तो 5 6 30 करते हैं सबसे पहले 5 into 6 plus 3 into 3 किया मैंने 30 plus 9 क्या बन गया हमारा 39 ठीक है बठ हमें चाहिए क्या 93 तो अगर मैं 39 को reverse कर दूँ तो मेरा क्या बन जाएगा 93 ठीक है अगर यही pattern है तो आगे भी check करते है 750 35 opposite number का multiplication चल ले है मैंने बोला ता आपको preference हर मेंश opposite को देनी है butterfly में पहले ठीक है 7 into 5 plus 4 into 4 तो यह क्या बना आपका 35 plus 16 तो बन गया क्या आपका 51 अब 51 बन गया आप लोगों का अब इसो क्या करने reverse कर देना है तो answer क्या बन जाएगा आपका 15 बन जाएगा और यहां बीच में क्या लिखा है आपका 15 ही लिखा हुआ है ठीक है तो reverse करने के बाद आप लोगों का क्या बन गया यह 15 बन गया नौ नेक्स्ट बॉक्स का निगालने ते इसी तरीके से 5 5 is a 25 4 plus 3 12 तो 25 plus 12 क्या बना आपका 25 plus 12 37 बन गया आपका 37 ठीक है अब इसको क्या कर दो आप reverse कर दो तो answer क्या बन गया 73 ठीक है बट मेरा मान नहीं रहेगा अगर आपके माइंड में एक्जाम में नहीं आता यह पैटन अगर माइंड में एक्जाम में नहीं आता ठीक है तो आप इसको skip कर सकते हो paper में ठीक है यह थोड़े logical pattern होते हैं generally लोगों के दिमाग में नहीं आते हैं but सबसे पहले आपको क्या करना है ऐसे cross multiply करके reverse करके एक बार जरूर चेक कर देना cross multiply करके देखू के relation क्या आगया आपका 39 अगया 93 से मिलता जुलता नंबर है अगर मैं इसको reverse कर दूँ तो यह आपको check करना पड़े एक्जाम में कुशन बनते हैं difficult level के होते हैं ठीक है now question number 11 question number 11 आपका easiest question है अब तक का दिया हुआ सबसे easiest question है easy question है कैसे दे Source 103 से 78 अगर आपस में less करूँ तो मेरा answer क्या आजागा 25 87 से 78 less करूँ तो मेरा answer क्या आजागा 9 तो 104 में क्या less करूँ जो मेरा 57 आ जाए तो 47 मैं less करता हूँ तो मेरा answer क्या अगा 57 ठीक है so question number 12 आपका box question है ठीक है सबसे पहले आपको क्या अनलाइस करना होता है और मुवमेंट डिसाइड करने के लिए सबसे बड़ा नमबर को चेक करना होता है दोनों रोस में ठीक है दोनों एक एक रोग एक कोला रहे है क्या बोल रहा हूं मैं कोशन नमबर 12 है आपका box question box question में करना क्या होता है पूरी के पूरी first row और पूरो का पूरो first column आपका analyze करना होता है क्यों क्योंकि movement decide होते है यहां से तो सबसे बड़ा नमबर आपको कहां लिखा है 14 है तो आपको इस side move करना जिस side arrow ठीक है सो 14 बनाने आपको चोड़े numbers को use करके तो चोड़े number को use करके कैसे बनाएंगे 3 into करेंगे 4 तो 12 आ जागा फिर plus करेंगे तो 14 आ जागा तो satisfy कर रहा है हमारा बहुत सही है बिल्कुल सही satisfy कर रहा है square and cube करते तो number इससे ज्यादा हो जाता है square करते cube करते तो number से ज्यादा हो जाता तो square cube का तो मतलब था नहीं नौ इसमें चेक करते है 6 5 30 30 plus 4 34 अब 34 आ रहा है बट यहां तो 44 लिखा है तो multiplier प्लस का तो pattern इस side से नहीं बना यह pattern नहीं follow हुआ तो next pattern और क्या हो सकता है next pattern को find out करते हैं देखते हैं और क्या बन सकता है इसमें ठीक है तो 14 लिखा है 44 लिखा है और 44 जो लिखा है 44 क्या होता है आपका 11 का multiple होता है यानि कि अगर मैं 11 से 4 को multiply करूँ तो मेरा 44 आ जाएगा ठीक है तो मुझे सबसे पहले 11 मनाना पड़ेगा 6 प्लस 5 करता हूँ तो यह क्या बनेगा मेरा 11 और 4 तो मुझे लिखा हुआ है यहाँ पर इंटू 4 किया तो 44 बन गया यानि कि यह pattern मेरा satisfy हो गया similarly 3 3 प्लस 4 करूँ तो क्या आया 7 7 इंटू 2 करूँ तो क्या जाएगा मेरा 14 यानि कि मेरा pattern यह satisfy कर गया अब इन दोनों को आड़ करते हैं पहले वाले नंबर को 5 प्लस 2 किया तो 7 आया 7 इंटू 7 किया थो मेरा answer क्या होना चाहिए 49 होना चाहिए कौन सा हो गया मेरा option number 6 का correct answer हो गया ठीक है ना question number 13 question number 13 भी आपका अच्छा question है अब 40 कैसे बनाया जाए तो मैंने आपको क्या बोले सबसे पहले आपको opposite चेक करना है कभी भी ऐसे number लिखे हो चार आपके पास तो 40 बनाते है 6 इंटू 4 24 2 इंटू 8 16 24 प्लस 16 तो मेरा 40 तो बन रहा है ठीक है यह फॉलो कर रहा है अब यहां चलो चेक करते हैं 6 3 जा 18 5 2 जा 10 18 प्लस 10 28 32 तो मेरा नहीं बना तो यह वाला पैटन तो मेरा सैटिस्फाइड नहीं हुआ ठीक है अब और क्या हो सकता है अब चलो इंसाय नंबर को एक बार आड करके देखते हैं पहले वाले सिर्कल वाले नंबर को आड करके देखते हैं 6 प्लस 4 प्लस 2 प्लस 8 टोटल करेंगे तो क्या बना मेरा 20 20 से 40 कितना दूर है इंटु 2 दूर है डबल कर दो 40 आगे ठीक है सरु यह भी बन रहा है अब इसको पिक करते हैं हम साय नंबर्स को एड़ करते हैं 6 प्लस 2 प्लस 3 प्लस 5 क्या बना मेरा 16 बन गया 8, 8 और 10, 10 और 6 16, 16 तो 2 क्या बन गया मेरा 32 अब इस वाले circle की बात करते हैं यानि कि pattern satisfy हो गया मेरा 4 प्लस 4 प्लस 9 प्लस 5 तो 4 और 4 8, 8 प्लस 9 17, 17 प्लस 5 4 और 4 8, 8 प्लस 9 17, 17 प्लस 5 तर इस 22 22 इंटू 2 क्या बन गया आपका 44 तो इसा correct answer होगा 44 ठीक है Now question number 14 question number 14 भी आपका बहुत अच्छा question है important question मान के चल सकते हो ठीक है expected question है अब 14 14, 12, 24 bigger number बीच में लिके हैं तो आपको smaller number को कुछ operation यूज़ करके bigger number center वाला find out करना है similarly 4 and 9 smaller number है bigger number बीच में लिगा है तो आपको 12 find out करना है ठीक है bigger number बीच में लिगा है तो आपको बीच वाली value find out करना है side वाले दो numbers के साथ ठीक है तो 2 कहां से बना है अगर मैं 4 का under root कर दूँ तो 2 बन जाया है बिल्कुल बन जायागा अगर मैं 9 का under root कर दूँ perfect square के सारे 3 बन जायागा बिल्कुल बन जायागा तो 4 का under root करना है यानि कि मुझे यहां 4 चाहिए मुझे, तो यहां मुझे किस का अंडरूट करना पड़ेगा, 16 का अंडरूट करना पड़ेगा, तो 4 आ जाएगा, तो इसका correct answer होगे दोस्तो, question number 14 का is 2, इसका correct answer होगे 2, 16, हम last वाले number का square root करते जा रहेते, मैंने कैसा identify किया, यह बीच वाली value check करके कि multiple है, exact first number के, ठीक है, okay, last question of this video, question number 15, question number 15, question number 15, question number 15, आपका new type का question है, अब देखो 4, 8, मुझे clear देख रहा है, 4, 8, क्या होता है, 4, 8, 32, 16, question number 15, question number 15, is the last question of this video, ठीक है, 4, 8, 32, 16, 6, 4, 24, 12, पढ़ते ही, मुझे यहां relation पता लग गया है, कि 4 into 8 क्या होता है, sir, 32, और 32 का half क्या होता है, 16, now 6 into 4 क्या होता है, sir, 24, 24 का half क्या होता है, 12, तो similarly, 8 को 9 से multiply करना पड़ेगा, 8, 9, 8 जा, 72 होता है, 72 का half क्या होता है, 36, ठीक है, तो कौन सा correct question हो गया, कौन सा correct answer हो क्या हो गया, question number 15 का is C, C आपका correct answer हो गया, ठीक है, दोस्तो, thank you very much, I hope यह आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी, अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं, तो हमारे चैनल को like, share, subscribe करना ना भूलें, और हमारे टेलिग्राम चैनल का link description box में given है, वहाँ जाके उसे join जरूर करें, ताकि आपको ऐसे interesting videos, SSC Railway, CSAT, RBI, SBI की मिलती रहें, time to time, ठीक है, take care, bye bye.